हेलो, मेरा नाम है Chandrahas, study smart में आपका स्वागत है। आज आपके सामने मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो करंट अफेयर है या फिर न्यूज़ है लेकर के आ रहा हूँ कि isro ने 36 जो सैटेलाइट्स हैं वो लॉन्च किए हैं लो अर्थ ऑर्बिट में। और ये क्यों खास है? अब इसलिए खास नहीं है कि 36 सैटेलाइट्स लॉन्च किए हैं, क्योंकि isro तो इससे पहले 100 से ज़्यादा सैटेलाइट्स लॉन्च कर चुका है, लेकिन ये खास क्या है इसमें, क्यों इसकी इतनी बात करी जा रही है, क्यों ये मिशन बहुत इंपॉर्टेंट था कि दिवाली से पहले बहुत सेलिब्रेशन हुआ है इसका, तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे समझेंगे करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं मैं आपके सामने यहाँ पे रख रहा हूँ, तो ध्यान से देखिएगा इसे। तो अगर मैं बात करूँ सबसे पहले ये मिशन कौन सा था, मिशन का नाम जानना बहुत ज़रूरी है। ये मिशन कौन सा था, तो इसका नाम था oneweb India one mission, ये इस मिशन का नाम था। तो अगर मैं बात करूँ oneweb की, oneweb का मतलब क्या है, जैसे एलन मस्क की कंपनी है जो सैटेलाइट के माध्यम से जो इंटरनेट की सुविधा प्रोवाइड करने का काम कर रही है, तो बहुत सारे सैटेलाइट उसने छोड़े हुए हैं और कई बार उसके जो सैटेलाइट है आसमान में अब देखने को मिलते हैं, लोग उसकी फ़ोटो बनाते हैं कि भाई ये क्या जा रहा है आसमान में एक ट्रेन की तरह। तो वैसा ही कुछ काम oneweb का भी है। oneweb एक यूके बेस्ड कंपनी है, इसका भी काम सैटेलाइट के माध्यम से इंटरनेट पहुंचाने का है और इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे सैटेलाइट्स लॉन्च कर रहे हैं। तो oneweb की जो पार्टनर है, इंडिया की जो कंपनी है वो है भारती एयरटेल। तो भारती एयरटेल के साथ मिल करके ये काम कर रहा है। तो अगर हम स्टेटमेंट की बात करें कि isro के जो चेयरमैन हैं एस पी सोमनाथ, इन्होंने क्या कहा, happy Diwali, we started celebrations already at the Satish Dhawan space centre. कि इन्होंने कहा कि सबको दिवाली की शुभकामनाएं दी और ये बताया कि हम पहले से ही दिवाली का सेलिब्रेशन स्टार्ट कर चुके हैं। इसका मतलब क्या था कि ये जो इनका मिशन था one web India one mission, ये सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हुआ और सारी की सारी सैटेलाइट्स अपने प्लेस पे पहुंची। तो ये बहुत ही अच्छी बात थी। क्यों अच्छी बात थी उसके बारे में हम बात करते हैं। और ये जो सैटेलाइट्स हैं कौन से लॉन्च व्हीकल के द्वारा ले जाएगी उसके बारे में बात करते हैं, उसकी क्या खासियत है, आपने उसका नाम पहले हो सकता है ना सुना हो या फिर कोई एक नया लॉन्च व्हीकल है, वो सब हम समझते हैं। तो अगर हम बात करें कि भाई इसको जो one web India one mission है इसको लॉन्च किससे किया गया, तो isro का जो सबसे हैवीएस्ट रॉकेट है, अभी तक आपने सुना होगा कि isro का जो सबसे हैवीएस्ट रॉकेट है उसका नाम क्या है, G S L V mark three है ना। ये नाम आपने सुना होगा कि ये कहा जाता है कि isro का सबसे हैवीएस्ट रॉकेट है, सबसे ज़्यादा पेलोड कैपेसिटी के साथ है, बहुत बड़ा सा रॉकेट है और यहाँ पे आपको उसकी फ़ोटो भी दिख रही होगी। लेकिन इसे लॉन्च किया गया किसके द्वारा, लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री के द्वारा। ये कंफ्यूजन होना बहुत आम है कि भाई हैवीएस्ट अब कौन सा है, तो अब ये वही रॉकेट है, ये वही लॉन्च व्हीकल है G S L V mark three, बस इसका नाम चेंज किया गया है, अब इसे लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री के नाम से जाना जाता है।
अब ये भी बात हुई कि भाई isro को क्या पड़ी थी नाम चेंज करने की, नाम चेंज करने से तो कुछ होता नहीं है। जी हाँ, कई बार जब आप कॉमर्शियल फील्ड में रहते हैं तो नाम का प्रभाव भी बहुत पड़ता है। अगर isro को इसे अपने ही तक यूज़ करना था तब तो नाम ना भी चेंज करते तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इस रॉकेट की जो कैपेबिलिटीज़ हैं, जो वैरायटी है, वो isro ने खुद ही डेवलप किया तो उसे पता है, तो नाम चेंज करे ना करे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जब इसे कॉमर्शियल तौर पर भी यूज करना है तब ऐसे में नाम चेंज करना भी आवश्यक है, क्योंकि अगर जी एस एल वी को देखें तो ये क्या था, जियो स्टेशन या जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल था। तो इससे ये एक आइडिया लगता था कि ये जो लॉन्च व्हीकल है isro का, ये जो जियो सिंक्रोनस या जियो स्टेशनरी जो ऑर्बिट है वहाँ पे सैटेलाइट्स को पहुँचाने का काम करता है। लो अर्थ ऑर्बिट के लिए isro के पास कोई इतना पावरफुल रॉकेट नहीं है जो ज़्यादा कैपेसिटी को ले जा सके, तो ये माइंडसेट ऐसा डेवलप होता है। लेकिन चूंकि ये जो रॉकेट isro ने डेवलप किया ये सिर्फ एक ही ऑर्बिट तक सीमित नहीं है, इसकी कैपेबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। ये लो अर्थ ऑर्बिट से लेकर के जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट तक जो सैटेलाइट से पहुंचा सकता है, इसलिए इसका नाम चेंज किया गया और इसे लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री के नाम से अब जाना जाता है। तो जिससे ये फ़र्क नहीं पड़ेगा कि भाई ये किस ऑर्बिट में जाना है इसे या किस ऑर्बिट तक का रॉकेट है। लो अर्थ ऑर्बिट से लेकर के जियो स्टेशनरी और ऑर्बिट तक ये जा सकता है, तो इसलिए इसका नाम चेंज किया गया था। तो ये जो रॉकेट है कहाँ से छोड़ा गया, सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से इसे सक्सेसफुली लॉन्च किया गया और इसने जो 36 सैटेलाइट्स हैं यूके बेस्ड OneWeb कंपनी की, इसको अपने ऑर्बिट में पहुंचा दिया है ना। ऑर्बिट कौन सी थी, एल ई ओ, मतलब लो अर्थ ऑर्बिट, क्योंकि सैटेलाइट की सुविधा पहले से है, लेकिन जो पहले सैटेलाइट जो अभी हमारे पास सुविधाएं हैं वो आपकी जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स हैं वहाँ से आती है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो पिंग होता है या फिर जो कह सकते हैं कि समय होता है बढ़ जाता है कि भाई सिग्नल जाता है ऊपर से नीचे तक, फिर वो बड़ा समय लगता है। लो अर्थ ऑर्बिट में रहने की वजह से जो इंटरनेट कनेक्शन है, ऐसे टर्म में समझिए, जो स्पीड है वो तेज़ रहेगी। इसलिए ये जो सैटेलाइट्स छोड़े जा रहे हैं लो अर्थ ऑर्बिट में, इसलिए हम अपनी नंगी आंखों से इसे देख सकते हैं सैटेलाइट को जाते हुए, तो ये लो अर्थ ऑर्बिट में इसलिए छोड़े जाते हैं। ठीक है, OneWeb gen one satellites are about 150 K G each, totalling about five point five point eight या फाइव पॉइंट सेवन टन, पाँच पाँच हज़ार सात सौ छियानवे किलोग्राम का ये जो वजन है ये लेकर के गया है। तो देख रहे हैं जो पेलोड कैपेसिटी है बहुत ज़्यादा है, क्योंकि रॉकेट बहुत पावरफुल है, इसलिए इसका नाम बदला गया कि isro के पास वरना कहा जाएगा कि लो अर्थ ऑर्बिट के लिए कोई अच्छा रॉकेट नहीं है, पावरफुल रॉकेट नहीं, तो ये रॉकेट यही है, इसी का यूज किया जाएगा। तो इसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। तो इसके बारे में हम अगले स्लाइड में बात करते हैं कि इसकी कैपेसिटी के बारे में। तो देखिए लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री जो है LVM-3, ये कॉमर्शियल सैटेलाइट मिशन है किसका, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, जिसको शॉर्ट में एन I L के नाम से जाना जाता है, जो कि isro की कॉमर्शियल आर्म है, जिसका काम होता है इंटरनेशनल क्लाइंट्स को तलाशना, उनको ले आना, सैटेलाइट छुड़वाना। वैसे भी हम जानते हैं कि जो isro है उसके द्वारा सैटेलाइट छोड़ने का जो खर्च है काफ़ी कम पड़ता है बाकी कंपनीज के मुकाबले में। तो बहुत सारे लोग आते ही हैं isro के पास अपना जो सैटेलाइट है वो छुड़वाने के लिए। दूसरी चीज़ ये भी है कि जो isro के मिशंस होते हैं उनके जो सक्सेस रेट है बहुत ज़्यादा है। तो ये भी एक बहुत अच्छा मैटर है कि मतलब एक अच्छी बात है isro के लिए कि भाई उनका सक्सेस रेट भी अच्छा है, कॉस्ट भी कम है सैटेलाइट को ऑर्बिट तक पहुंचाने की। और अब अगर ये भी प्रूव हो गया कि isro के पास एक बहुत पावरफुल रॉकेट भी है या एक लॉन्च व्हीकल भी बहुत पावरफुल, तो सारी अच्छी बातें isro के पक्ष में ही जा रही हैं। इसीलिए मिशन इतना खास था, इसलिए नहीं छत्तीस सैटेलाइट ले गया, इसलिए कि इतनी ज़्यादा मतलब जो पेलोड है उसको लेकर के गया लो अर्थ ऑर्बिट में पहली बार में ही सक्सेसफुली उसने प्लेस कर दिया। तो देखिए लिखा है L V M three was conceived primarily for launching geo stationary satellites with a payload capacity of four ton. कह रहे हैं कि जो ये जो जिसका नाम पहले हम G S L V mark three जानते थे, कह रहे हैं कि इसका जो शुरुआत में इसको बनाया गया था किस लिए गया था कि जो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट है या जियो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स इनको छोड़ा जा सकेगा लगभग चार टन कैपेसिटी की, बहुत ज़्यादा चार टन होता है, इतने भारी भरकम सैटेलाइट्स को छोड़ा जा सके। लिखा है which can be used for launching six ton payload of L E O, और वो क्या है छः टन तक का पेलोड ले जा सकता है लो अर्थ ऑर्बिट। मतलब अगर हम जियो स्टेशनरी की बात करें तो चार टन तक का पेलोड ले जा सकता है, और अगर लो अर्थ ऑर्बिट की बात करें तो छः टन तक का पेलोड ले जा सकता है ये जो रॉकेट आपका है लॉन्च व्हीकल जो है L M V three, L V M three. Height की बात करें तो लगभग ये साढ़े तिरालीस मीटर ऊंचा है, वेट इसका खुद का छः सौ चौवालीस टन है। और इसकी फ्लाइट की बात करें तो इसकी पांचवीं फ्लाइट थी जो अब इस वाली फ्लाइट को इंक्लूड करते हुए, और इसी फ्लाइट के साथ जो एल वी एम थ्री है ये ग्लोबल मार्केट में बहुत ही शानदार तरीके से इसने अपनी एंट्री मार दी है। मतलब ये इसकी जो पहली कॉमर्शियल उड़ान थी ये थी, अभी तक जो ये उड़ान इसने भरी थी जो सैटेलाइट लेके गया था isro के लिए लेके गया था, लेकिन इसकी पहली उड़ान थी। तो ये इसकी खास बातें थी इस मिशन की, है ना। तो इसमें आपको जो पॉइंटर्स हैं वो ध्यान रखने हैं, क्या क्या चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। लो अर्थ ऑर्बिट में छोड़ा, छः टन की कैपेसिटी है इसकी, कितना छोड़ा five point seven nine six ton इसने जो सैटेलाइट है वो लेकर के गया, 36 सैटेलाइट किसके, oneweb के, oneweb की पार्टनर कंपनी इंडिया में कौन है, तो इंडिया की कंपनी कौन है, तो है भारती एयरटेल। तो ऐसी सारी बातें। इससे रिलेटेड कुछ और जो वन लाइनर से जान करके रखिए कि जैसे ये मैंने आपको बताया ये पहली कॉमर्शियल मिशन था एल वी एम थ्री का, और ये इसका पहली, पहला मल्टी सैटेलाइट मिशन भी था जिसमें 36 सैटेलाइट ये लेकर गया। इसके साथ साथ ये इसका पहला एल ई ओ का मिशन भी था, मतलब इससे पहले ये इसने जो भी सैटेलाइट लेकर के ये गया है ये जियो से स्टेशनरी सैटेलाइट या जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में लेकर के गया, ये अभी इसका लो अर्थ ऑर्बिट का पहला ये मिशन था। और ये पहला इंडियन रॉकेट था, रॉकेट है जिसकी कैपेसिटी सिक्स टन पेलोड की, कहाँ पे, ये ध्यान रखिएगा, सिक्स टन एल ई ओ में इसकी कैपेसिटी है। और ये एन एस I L का भी पहला मिशन था एल वी M three के साथ में। तो ये इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। इसका नाम, नाम क्यों चेंज किया ये आप समझ गए होंगे। नाम इसका चेंज करने से कुछ ऐसा नहीं खराब हुआ है, अच्छी बात हुई है ताकि इसकी जो प्रेजेंस है वो और अच्छी बन सके ग्लोबल मार्केट में। पहला इसका commercial launch था, छः टन की कैपेसिटी है इसकी ले जाने की, 5.796 टन तक का ये जो पेलोड है लेकर के गया, 36 सैटेलाइट लेकर गया, 150 केजी की एक सैटेलाइट थी, OneWeb कंपनी की थी एंड OneWeb की पार्टनर कौन है तो भारती एयरटेल उसकी पार्टनर है। काम क्या है इन सैटेलाइट्स का, लो अर्थ ऑर्बिट में प्लेस होकर के इंटरनेट को पहुंचाना ताकि बिना तार के इंटरनेट पहुंच सके, यही इसका काम है। तो ये इस मिशन के बारे में सारी बातें थी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए इसे। और आप चाहते हैं इस तरह के और current affairs से रिलेटेड बढ़िया वीडियोस जो आपको आसानी से समझ में आ सके, पॉइंटर्स के साथ में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उसके साथ में, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय।